ब्रेक मारने पर देखिए इसका जब हम डिस्क ब्रेक यूज करते हैं तो लीवर देखिए कितना अंदर आ जाता है, पूरा चिपक जाता है इसके इसे हैंडल के साथ में। देखिए ग्रिप जो हमारा ग्रिप कवर है उसके साथ में चिपक जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि इसके अंदर कोई चीज़ अभी ख़राब नहीं हुई है। अगर इसको हम अचानक भी मारते हैं तो भी, और अगर स्लो स्लो मारते हैं तो भी ये इतना ही दबता है। कई बार क्या होता है जब हम अचानक मारते हैं तो रुकता है, और कई बार जो है नहीं रुकता है। जब स्लो स्लो अचानक मारते हैं तो रुक जाता है, और स्लो स्लो मारते हैं उस टाइम पे अंदर चला आता है। उस टाइम पे क्या होता है ना, मास्टर सिलेंडर ख़राब हो जाती है। लेकिन इस सिचुएशन में मास्टर सिलेंडर ख़राब नहीं हुई है, इसमें कोई भी चीज़ अभी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा फोल्ड बाइक में आता रहता है, एक टाइम के बाद आता रहता है। ऐसा नहीं है कि फोल्ड ना आए या कभी भी ना आए, आता रहता है। और इसको सही करना बहुत छोटा सा काम है, आप खुद से घर पे कर सकते हैं। मैं बताऊंगा कि कैसे इसको सही कर सकते हैं। वैसे अगर इसके इस सिचुएशन में आप मैकेनिक को दिखाएंगे और Royal Enfield का मैकेनिक नहीं रहेगा या फिर ज़्यादा होशियार मैकेनिक नहीं रहेगा, वो आपको मास्टर सिलेंडर किट को चेंज करने की सलाह देगा। उस टाइम पे आपको कुछ चार पाँच सौ रुपया खर्चा हो जाएगा, जबकि ये मास्टर सिलेंडर आपकी ख़राब भी नहीं होती है। उस सिचुएशन में चेक करना होता है कि मास्टर सिलेंडर ख़राब है कि नहीं। तो सबसे पहले जो चीज़ चेक करनी होगी, ये स्क्रू खोल लेते हैं और यहाँ से इसका फ्यूल चेक कर लेंगे कि इसके अंदर फ्यूल है कि नहीं है। कई बार क्या होता है फ्यूल नहीं होता है तब भी ये ज़्यादा अंदर की तरफ दबने लगता है। तो एक बार इसको ओपन कर लेते हैं, उसके बाद में इसका फ्यूल चेक कर लेंगे, फिर देखते हैं क्या करना है इसके अंदर। स्क्रू ड्राइवर रहता है बाइक के टूल में, आप कर सकते हैं इसको। यहाँ से ओपन करेंगे, स्क्रू मैं बाहर ले लेता हूँ। वीडियो को एंड तक देखिए, आपको एक अच्छी ट्रिक सीखने को मिलेगी। देखिए निकल गया और अब इसका फ्यूल चेक करेंगे हम। देखिए फ्यूल अच्छी तरीके से है, लेकिन जो ब्रेक है वो अच्छी तरीके से काम नहीं कर रहा है। ब्रेक मारेंगे इधर तो रुकेगी गाड़ी उधर, ऐसे में ब्रेक फेल भी हो जाती है। ये देखिए पूरा चिपक रहा है ना। अब क्या करना है वो मैं बताता हूँ आपको। यहाँ देखिए पूरा ब्रेक चिपक गया, और इसमें आपको क्या करना है वो मैं बता रहा हूँ। आपको यहाँ से ब्रेक को दबा के रखना है। देखिए इस तरीके से पूरी दबा के रखना है और छोड़ना नहीं है, दबा के रखना है। तो ऊपर ब्रेक को खुद से पकड़ने पकड़ के नीचे काम करना थोड़ा मुश्किल है, किसी को पकड़ा दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आइए, ये क्लीपर में एक ईयर का बोल्ट लगा हुआ है जो कि ग्यारह नंबर का है। आपको ग्यारह नंबर का पाना चाहिए होगा। और इसको यहाँ से एक बार लूज कीजिए, लूज करने के बाद वापस टाइट कर देना है। यहाँ से एयर निकल जाएगी। अब ऊपर देखते हैं। ब्रेक को जैसे ही छोड़ के वापस पकड़ेंगे तो जैसा न्यू ब्रेक काम करते वैसा काम करने लग जाएगी ये। इशारे में देखिए अभी ब्रेक, disc brake लगने लग जाएगा। बहुत ताकत से दबाएंगे तो भी वो अंदर नहीं जाएगा। एक बार में नहीं होता तो दोबारा ब्रेक को पकड़ के स्क्रू को लूज करना होता है और फिर टाइट करना होता है। तो दोबारा हमें खोलने की ज़रूरत नहीं है, रबड़ को यहाँ से लगा देंगे क्योंकि एक ही बार में हो गया है अभी ये। और इसको लगाने के बाद वो ऊपर यहाँ पर कवर लगा देंगे। वीडियो को छोड़िए मत, एंड तक देखिए, क्योंकि अभी भी आपको बताने वाला हूँ कि एयर निकालने का सही तरीका क्या है। आपने ये देखा है कि इस तरीके से सही हो जाता है, लेकिन एयर निकालने का सही तरीका क्या है वो भी बताऊंगा मैं। तो पहले ये स्क्रू यहाँ से लगाकर टाइट कर लेता हूँ। और ये बहुत इजी है दोस्तों, इसको आप खुद से कर सकते हो अपनी बाइक में। जब भी ब्रेक बराबर disc brake क्लच के जैसा काम करने लग जाता है तो इसमें एयर आ जाता है। एयर क्यों आता है? एयर इसको एक टाइम के बाद इसमें एयर बन जाता है, ऑटोमेटिक एयर आ जाता है और एयर इस तरीके से निकालना पड़ता है। मास्टर सिलेंडर को कभी भी चेंज करने से पहले ये चीज़ चेक करना ज़रूरी होता है। तो अभी यहाँ पर टाइट हो चुका है और अब इसका फाइनल टेस्ट करते हैं। देखिए अच्छी हो गई, पहले एकदम वहाँ पे चिपक जा रही थी। तो कभी भी जब आपको एयर निकालना होता है तो पहले ब्रेक को पकड़ लेना होता है। पकड़ने के बाद में वहाँ पे क्लिपर का एयर स्क्रू खोलना होता है और टाइट करने के बाद वापस ब्रेक को छोड़ना होता है। अगर टाइट करने से पहले आपने ब्रेक छोड़ दिया तो वापस एयर आ जाएगा। ये होता है सही तरीका। Thank you दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की मिल जाएगी, वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं।